चमपा एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची थी जो विजय नगर में अपने मा पिता जी के साथ रहती थी लेकिन उसका सबसे अच्छा दोस्त उसका चूभा मिली था जिसके साथ वो दिन भर खेला करती थी ठीक है मिनी मात आओ मैं तो तुम्हारे लिए चावल लाई थी चमपा चुप जाओ मिनी चुप जाओ ओ चमपा हो गया खिला के अरे बस इसी को खिलाती रहोगी या घर में भी कुछ खाने का इंतिजाम करोगी जाओ और सुखी लकडिया ले आओ तब ही खाना बनेगा मैं अब भी गई और अब भी आई और हाँ आज मैं और मिनी खी खाएंगे चमपा जंगल में लकडी खोशते खोशते ठक गई पर उसे सूखी लकडी कहीं भी नहीं मिली कहां से लाओ सूखी लकडिया चमपा इतनी ठक चुकी थी कि बैठते ही उसकी आँख लग गई और फिर जो उसके साथ हुआ वो तो उसने कभी सोचा भी नहीं था चमपा चमपा मैं तुम ही से बात कर रही हूँ तुम बोल कैसे सकती हो क्यूंकि तुम मुझे सुन सकती हो अगर मैं सूखी होती तो तुम्हारे काम आ सकती थी पर मेरे चारो और इतनी बड़ी बड़ी ज़ाडियां और पेड़ हैं कि सूरज की एक भी किरण मुझे तक नहीं पहुशती फिर मैं कैसे सूखी बठाओ कोई इन झाड़ीयों को काटता भी नहीं मेरी तरफ मैं देखो मेरी कोई गलती नहीं यह देखो मैं तो खुद विली हूँ क्योंकि मुझ तक भी सूरज की किर्मे नहीं पौचती है? पत्ता भी बोल रहा है हाँ, तुम सुन रही हो इसका मतलब मैं बोल रही हूँ और हाँ, गलती सूरज की है, मेरी नहीं इसमें मैं क्या करूँ? मैं तो सबको रोशनी देना चाहता हूँ पर ये काला बादल मुझे बार-बार धंग देता है मुझे दोश मत दो, अभी दिखाता हूँ देखा, ये हवा मुझे कहीं और जाने देताम ना अब इस पर मैं क्या करूँ? सामने ये उचा महल देख रहे हो इसका दुआर तो हमेशा बंद ही रहता है फिर बताओ, मैं उस पार कैसे जाओ? सब के बाद सुनने के बाद चंपा को लगा कि ये सब परिशानी राज महल के दुआर के कारण हो रही है इसलिए वो सीधे राज महल जाके महारानी से मिली तो तुम जानना चाती हो कि मैं दौर बंद क्यों रखती हूँ उस तोटे को देख रही हो वो मुझे इतनी अच्छी-च्छी कहानिया सुनाता है कि मैं नहीं चाती कि दौर खुलने से उस पे कोई पाधा पड़ी तो तुम हो सारी समस्या की जड़ ने-ने-ने मैं तो खुद समस्या से भाग के यहां आया हूँ जंगल के तालाब का मालिक बार-बार मेरी घोशले को पानी में डुबाने की धमकी देता रहता था चंबा जहां भी जाती उसे एक नई समस्या के बारे में पता चलता पर उसने भी ठान लिया था कि वो सबकी समस्या दूर करके ही रहेगी चाहे उसे जंगल जाना पड़े और यह सूच वो तोते के बताय पते पर पहुंच गई तो तोता यहां रहता था इसी तालाब से यह सारी समस्या शुरू हुई है इस तालाब का मालिक और मेरा इरादा तोते को भगाने का बिल्कुल नहीं था वो तो हाती आकर मुझे रोज रोज धबकी देता है कि वो तालाब का सारा पानी पी जाएगा इसलिए उसका गुसा मैंने बेचारे तोते पर निकाल दिया गुस्से पर काबू रखना चाहिए न पता है आपके गुस्से के वज़े से कितने बड़ी समस्या हो गई है सब परेशान है आज तो मैं तुमसे अपना पीछा छुड़ा कर रहूंगा रुको आप इस तालाब का सारा पानी पी जाएंगे तो बाकी जानवर क्या पियेंगे तो क्या करूं बताओ ये साफ मेरे पूच पर बैटके मुझे डसने की धंकी देता है मैं तो बस अपने उपर पूरे तालाब का पानी डाल कर इस साफ को पूच से बहाना चाहता हूँ क्योंकि मेरी सून पूच तक नहीं पहुच पाती है हादी राजा आज सच से बता ही देता हूँ मैं तुम्हें डसने के लिए नहीं बलकि गाओं के कुमार से अपनी रक्स चा करने के लिए तुम्हारी पूच में बैठा हूँ मैं तो बस वहां उफ के घर के चूहे को खाने जाता हूँ पर मुझे डेख नहीं है मुझे मानने दौरता है चंपा को समझ ही नहीं आ रहा था कि वह करे तो क्या करे सबकी अपनी समस्या है पता नहीं कौन सच बोल रहा है और कौन जूप इसलिए वह सच्चाई का पता लगाने के लिए उभार के घर चली गई उस साप ने तो परिशान कर रखा है जब भी आता है हमारी मट्किया तोड़ देता है कितनी भी कोशिश करो लेकिन हाथ में नहीं आता पर जिस दिन आ गया वह उसका आखरी दिन होगा तुम क्यों हस रहे हो हसू नहीं तो क्या करूं कितना मुर्ख इंसान है अरे उसे तो ये भी नहीं पता कि साप मच के तोड़ने नहीं मुझे खाने यहां आता है हां मतलब मैं तो यहां खाने की खोज में आता हूँ बस चार दाने चावल के लिए और इसके बनाए हुए मटकों में रहने का भी इंतजाम हो जाता है क्या? खोदा पहाड और निकला चुहा अरे भई तुम्हें अंदाजा भी है तुम्हारे चार दाने चावल के चक्कर में कितने बड़ी समस्या खड़ी कर दी मुझे क्या पता? अच्छा अगर वो चार दाने चावल मैं तुम्हें दे दू तो फिर मैं क्यों यहां होंगा? ठीक है मेरे दोस्त मेरी दोस्त मीनी तुम्हें अनाज लाकर दे देगी और जब खतम हो जाएगा तो फिर बिजवा दूँगी पर दुबारा यहां मताना चम्पा ने उस चुहे के लिए अनाज भीजना शुरू कर दिया और सब कुछ ठीक हो गया चुहे को वहाँ ना पाकर साम्प ने वहाँ आना बंद कर दिया साम्प के जाने से हाथी भी खुश हो गया और तालाव के मालिक को कभी भी परेशान ना करने का बादा किया चम्पा ने ये खबर तोटे तक पहुचा दी और तोटा वापस अपने घर आ गया तोटे के जाते ही महरानी ने अपने कमरे का दर्वाजा खोला जिससे हवा कमरे के आर पार बहने लगी उसके बाद तालाब के मालिक ने तोटे को कभी परेशान नहीं किया और सूरज के सामने से पादल भी हट गए अब सूरज की केरने सीधे जाडियों पर पढ़ने लगी जिससे जल्दी ही वो सूप गई और फिर वहां रखी गिली लकणियां भी सूप गई चम्पा सूगे क्या हां पूठ libro कर लकणिया लाने को कहा था लक्णिया एकथा करके सूके सपने देखने लगी हो क्या सपना पता नहीं ये शपना ठाया सच पर माँ चावल के čार दाने दुनिया बदल सकते हैं कहना क्या चाहती हो कुछ नहीं मा आप बस मुझे ना हर हफते थोड़े चावल देते रहना चंपा की मा को कोई अंदाजा नहीं था कि चंपा क्या कहना चाह रही थी पर मा तो आखिर मा ही होती है उसने चंपा को बिना कोई सवाल किये एक मुठी चावल दे दि विद्याधर की बेटी राजकुमारी पद्मा अब बड़ी हो चुकी थी और उसकी सुन्दरता के किसे दूर दूर तक फैल चुके थे जिसके कारण कई राजियों के राजकुमार उससे शादी करने को उत्सुख थे पर राजकुमारी पद्मा शादी का नाम सुनते ही मना कर देती थी और उसके पीछे एक अजीब सी कहानी थी राजकुमारी आपके विवाह के लिए एक से एक रिष्टे आए पर आपको कोई लड़का पसंद ही नहीं आता पिताजी मुझे आपके सिवा किसी भी पूरुष पर भरोसा नहीं है इसलिए मैं किसी से विवाह नहीं करूँगी परं तु ऐसे अकेले जीवन कैसे कटेगा मैं तुमसे प्रार्थना करता हूँ कि किसी अच्छे से लड़के से विवाह कर लो राजकुमारी का भरोसा लड़कों से उठ चुका था और ये बात आग की तरह हर जगा फैल चुकी थी ये बात पडोसी राज्ये उत्तम नगर के राजकुमार वेंकट को भी पता चली और सब जानने के बाद उसने राजकुमारी से मिलने की सोची और धेश बदल कर विजये नगर पहुच गया सुना है राजकुमारी को लड़के पसंद नहीं पर इसके पीछे कोई तो कारण होगा सबसे पहले मुझे उस कारण का पता लगाना होगा पर किस से पूछू किस से पूछू अरे इस बार छोड़ दे मुन्ना अगली बात जादा बोज नहीं डालूँगा बचाओ भाई साब सुनिये जी बोलिये खुश रहो बेटे इतने जोर से पहर पढ़ने की क्या जरुरत थी संसकारी लगते हो चलिती हूँ नहीं तो राजमहल पहुचने में देरी हो जाएगी राजमहल जो भी हुआ सही आदमी से मिला इन ही से पूछता हूँ काकी काकी अरे अम्मा मैं उठा लेता हूँ बला हो तुम्हारा बेटे धन्यवाद काकी क्या आप राजमहल में काम करती है हाँ बेटे ओ फिर तो आप राजकुमारी पद्मा को भी जानते होंगे हाँ हाँ बिलकुल बचपन से काकी बुरा ना मानो तो एक बात पूछू हाँ हाँ पूछो फिर ये बताओ कि राजकुमारी पद्मा लड़कों से नफरत क्यों करती है है बताओं बेटे बहुत लंबी कहानी है अब रास्ता भी तो लंबा है कहानी सुनते सुनते रास्ता कट जाएगा ठीक है सुनाती हूं राजकुमारी को बचपन से ही एक दासी से बढ़ा लगाओ था उसी दासी में शुरू से ही उसकी देखभाल की थी और उसी दोरान वो रोज राजकुमारी को एक ही कहानी सुनाती थी कहानी थी एक खुबसूरत मैना परिवार की जिसमें मैना उसका पती और दो बच्चे थे सब लोग खुशी खुशी अपने घोंसले में रहते थे पर एक दिन पेड में आग लगे बेचारी मैना अपने पती से कहती रही कि वो उन्हें और बच्चों को कहीं सुरक्षित ले जाए पर उसका पती तो ये सोचता रहा कि आग कुछी देर में बुझ जाएगी देखते ही देखते पेड के साथ मैना और उसके बच्चे भी जल गए और उसका पती उन्हें छोड़ कर उड़ गया ये तो बहुत बुरा किया मैना के पती ने ये ही राजकुमारी को भी लगता है बार बार एकी कहानी सुनने की वज़े से वो इतनी प्रभावित हो गई कि धीरे धीरे उसे लगने लगा कि उसका ये जनम उसी मैना का दूसरा जनम है और पिछले जनम में उसके पती ने उसके साथ इतना बुरा किया था इसलिए वो हर लड़के से नफरत करती है तो ये बात है काकी राजमहल आ गया कहानी सुनाने के लिए धन्यवाद जी तेरे बिजा तो ये कारण है राजकुमारी के लड़कों के प्रती नफरत का मुझे कुछ ऐसा उपाई सोचना पड़ेगा जिससे राजकुमारी की नफरत खत्म हो जाए महराज मैं कहानीकार हूँ मेरे पास रंग बिरंगे नए पुराने देश-विदेश हर तरह और हर जगे की कहानिया है अगर आप आदेश दे तो मैं वो आपको सुनाना चाहता हूँ हाँ हाँ क्यों नहीं आदेश है पर महराज मेरी एक शर्त है कैसी शर्त मैं किसी स्त्री से बात नहीं करूँ और अपनी कहानी भी किसी स्त्री को नहीं सुनाऊंगा यह कैसी शर्त है क्या मैं इसका कारण जान सकता हूँ जरूर महराज जब मैं कहानियों के लिए देश विदेश घूम रहा था तब मैं एक साधू से मिला उन्होंने मेरी सेवा से खुश होकर मुझे बताया कि पिछले जनम में मैं एक नर मैना था मैं अपनी पत्नी और बच्चों के साथ एक पेड में रहता था फिर एक दिन उस पेड में आग लग गए और मेरी पत्नी हम सब को उस आग में जलता छोड़ वहां से चली गई मैं उससे हम सबको बचाने को बोलता रहा पर उसने मेरी एक ना सुनी और बस अपने प्राण बचा के चली गई और जब से मुझे ये बात पता चली मुझे स्त्रीयों से नफरत होगी मैंने तैय कर लिया कि मैं कभी भी विवाह नहीं करूंगा रुक जो तुम्हारा ये साहस क ये इसकी नहीं मेरी कहानी है और चोड़ कर मैंने ये गया था हमें मैं वही मैना हूं जो पिछले जनम में तुम्हारी पतनी थी नहीं माराज मेरी कहानिया विल्कुल सच्ची है झूट तो ये बोल रही है नहीं तुम जूट बोल रहे हो राजकुमारी पदमा और राजकुमार वेंकट की लड़ाई रुखने का नाम ही नहीं ले रही थी दोनों को अपनी कहानी सच्ची लगती थी महाराज विद्याधर ने जब ये देखा तो कुछ सोच कर उनकी लड़ाई को रुखने की सोची रुको ये मेरा दर्बार है यहां की मर्यादा कोई भंग नहीं कर सकता इसके लिए तुम दोनों को दंड मिल सकता है शमा महराज शमा कीजिए महराज पर आपके राजयका ये कैसा न्याए है मैंने तो बस एक ही शर्ट रखी थी कि अपनी कहानी किसी स्ट्री को नहीं सुनाओंगा एक तो मेरे शर्ट का अनादर हुआ उपर से मुझे बंदी भी बना लिया गया खेरब बंदी बना ही लिया है तो फैसला भी सुना दीजिए कि आपके अनुसार किसकी कहानी सच्ची है मेरी या राजकुमारी पद्मा की जाय और अधिकार का बहुत ग्यान है तुम्हें तुम कोई साधारण युवक नहीं जल्दी से अपनी असली पहचान बताओ ये राजकुमार विंकट आप महराज महराज यह हमारे पडोसी राज उत्तमनगर के राजकुमार विंकट है बहुत ही बुद्धिमार और बहुत अच्छा तो ये बात है खेर अब मैं अपना फैसला सुनाओंगा राजकुमारी को लगता है कि पिछले जनम में उसका पती यानि नर मैना ने उसे धोखा दिया जबकि राजकुमार विंकट की कहानी के अनुसार धोखा उसकी पतनी मैना ने उसे दिया पर गलती जिसकी भी हो, तुम दोनों को ये पता है कि वो एक गलती थी, और इस जनम में तुम दोनों ये बात जानते हो जी महराज देखो मेरा मानना है कि ये माइने नहीं रखता कि पिछले जनम में तुम क्या थे और तुमने क्या गलतिया की थी माईने ये रखता है कि इस जन्म में तुम्हें क्या करना चाहिए यदि तुम चाहो तो अपने पिछले जन्म की भूल को इस जन्म में सुधार सकते हो वो कैसे महराज तुम दोनों विवाह कर लो और फिर साथ साथ बिना उस गलती को दोराए रह सकते हो पद्मा और वैंकर को महराज की बात समझ में आ गई और दोनों ने शादी कर ली और साथ साथ मिलकर प्यार से रहने लगे